Hello and welcome back to my YouTube channel Vocal with Indian products. मैं हूं मनीषा और आज मैं आई हूं एक नए प्रोडक्ट के साथ जो कि फ्रेंड्स kitchen से रिलेटेड है और kitchen के लिए एकदम परफेक्ट चीज़ है, जो कि kitchen एरिया में, kitchen के बेसिन में, kitchen के सिंक में आसानी से काम आने वाली चीज़ है और I hope आपको ये बहुत पसंद आएगी। चलिए फ्रेंड्स, अब इसे हम ओपन करके देख लेते हैं। ये रहा। तो ये है फ्रेंड्स dishwasher Dispenser. आप इसे कह सकते हो dishwasher Dispenser, या आप कह सकते हो सोप होल्डर, या आप कह सकते हो लिक्विड होल्डर। तो ये है फ्रेंड्स ZooY ब्रांड का, जो कि इंडियन ब्रांड है। And I am very thankful to the ZooY brand जिसने ये कंसेप्ट सोचा, जिसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहीं से इसको बाय कर सकते हैं। तो यह है dishwasher Dispenser, ये इस तरीके से दिया गया है। नीचे आपको made in india लिखा हुआ मिलेगा। ये मैंने online बाय किया था amazon से वन फोर्टी नाइन रुपीज़ का। वहाँ पे made in india का सिंबल होगा, आप वहीं से परचेस कीजिएगा। काफ़ी रीजनेबल रेट में है। ये अनब्रेकेबल प्लास्टिक है, रस्ट प्रूफ है और फुल ट्रांसपेरेंसी है। इसमें लिक्विड डाल के इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हो। अब हम इसे ओपन करके देखते हैं। ये जो कंटेनर है, इसकी जो लिड है काफ़ी मजबूत है और जो कि काफ़ी टाइट बैठती है। मैंने जो अदर प्रोडक्ट्स देखे थे उसकी लिड काफ़ी ऐसे लूज थी, जस्ट उसको ऐसे रख दिया और हम यूज़ करने लगे। तो इसका वैसा नहीं है, आप देख सकते हो यहाँ पे इसको आप इसको फिटिंग कर सकते हो इस तरीके से, जो कि ये टाइट बैठ जाएगा। अब हम बात करें इसकी पंप की, तो फ्रेंड इसके अंदर ये हमें ये ऐसे इसमें हमें एक पंप दिया गया है जो कि हमें जो भी हमारा लिक्विड है वो उसे पुशअप करने के लिए, यहाँ से निकलने के लिए हेल्प करेगा। इसे इंस्टॉल करना थोड़ा भी डिफ़िकल्ट नहीं है, काफ़ी इजी प्रोसेस है ये। तो मैं आपको बता दूं, दो ही चीज़ों का ध्यान रखना है। इसकी जो लीड है वो प्रॉपर तरीके से बंद हो, उसके बाद हमें सीधा इसको यहाँ से डालना है। एक दो बार दबाने के बाद लिक्विड बाहर नहीं आएगा, तो आपको तीन चार बार इसे दबाना पड़ेगा, उसके बाद इसमें से लिक्विड बाहर आएगा। जिस तरीके से दिया गया है उसी तरीके से आप इसे यूज करो। अगर आप इसे कभी खोलते भी हो इस तरीके से, तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको कभी उल्टा इसको नहीं डालना है। तो फ्रेंड्स इन केस कभी ये इसमें से पंप अगर निकल जाता है तो ध्यान रखिएगा, ये जो वाइट वाला साइड है वो हमें इसमें डालनी है ऐसे।
और फिर हमें इसको इस तरीके से डाल के हमें यूज करना है। तो फ्रेंड्स, आप इसे कई अलग अलग जगहों पे यूज़ कर सकते हो। आप चाहे तो इसे स्कूल में यूज़ कर सकते हो, आप चाहे तो इसे ऑफिस में, restaurant, hotel, airport, factory, कहीं पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। और इस प्रोडक्ट की मैं अगर बात करूँ तो ये अनब्रेकेबल प्लास्टिक है। जैसा कि मैंने बताया, अगर ये कहीं गिर जाता है, जब हम जल्दी जल्दी में कुछ काम करते हैं और वहीं से ये गिर जाता है, तो ये अनब्रेकेबल है, ये तो ये फूटेगा नहीं। जैसे अदर प्रोडक्ट्स होते हैं ग्लास के और जो कच्चा प्लास्टिक होता है उस तरीके का ये प्लास्टिक नहीं है। It just like a fibre plastic. ये प्लास्टिक बहुत मजबूत है, तो ये अनब्रेकेबल प्लास्टिक है, रस्ट प्रूफ है और ट्रांसपेरेंसी है। इसमें प्योर ट्रांसपेरेंसी है। आप देख सकते हो कि आपका लिक्विड ख़त्म होने आया है, नहीं आया है, आपको पूरी तरीके से दिख जाएगा। आपको पता ही है, आप इससे बहुत सारे बर्तन clean कर सकते हैं, सिंक clean कर सकते हो और डिशेस clean कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप किसी भी तरीके का प्लास्टिक में dishwasher Dispenser लोगे तो आपको उसमें ये पंप तो मिलेगा ही। उसके साथ अगर आप ये खोल के देखोगे तो इसमें आपको एक स्टील का बॉल मिलेगा जो कि काफ़ी हेल्प करता है। ये दोनों तरफ होता है फ्रेंड्स, इस तरफ भी होता है और उस तरफ भी होता है, जो कि हमें जब हम दबाते हैं लिक्विड बाहर आने के लिए तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये इस तरीके से इसमें हमें दिया गया होता है। अगर आप अदर प्रोडक्ट्स देखोगे तो उनका अगर ये गिर जाता है कहीं, आपका अगर ये कंटेनर dishwasher Dispenser अगर आपका गिर गया तो ये साइड में हो जाएगा, तो आपका ये वर्क नहीं करेगा। बट इस केस में क्या होता है, अगर ये मैंने निकाल भी दिया, अब हम इसको चेक करते हैं तो देखिए मैंने इसमें का ये जो स्टील बॉल है वो निकाल दिया और मैं इसमें इसको लगा के इस तरीके से, तो भी ये प्रेस हो रहा है। कई प्रोडक्ट के तो ये प्रेस ही नहीं होते हैं। तब हम इसमें डाल देंगे। मैं आपको विथ लिक्विड के साथ भी आपको इस सेम चीज़ दिखाऊंगी। तो अब और इसको हमें एकदम टाइट लगा देना है। ये भी हमारा ये जो कंटेनर है dishwasher Dispenser वो गिरे तो हमारा जो अंदर का लिक्विड है वो वेस्ट ना जाए। कि इसको इस तरीके से इसका जो ओपन हेड कवर है वो उसको ऐसे ओपन करना है। इसमें आपको जितना चाहे उतना डिटर्जेंट लिक्विड डालना है, जो भी आपको लिक्विड डालना है वो इसमें आपको डालना है। आपको फिर ये बंद कर देना है प्रॉपर तरीके से। आप ध्यान रखिए कि एकदम टाइट बंद हो।
सारी जगह से ये इस तरीके से पूरा बंद होना चाहिए। फिर आप अपनी क्लीनिंग प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हो। इसको ऐसे प्रेस करते ही आपका लिक्विड जो है, आपका जो भी डिटर्जेंट है, जो भी लिक्विड है इसमें, dishwasher लिक्विड है, वो आपका बाहर आ जाएगा इस तरीके से। तो फ्रेंड्स ये अनब्रेकेबल प्लास्टिक है, अगर कहीं गिर भी जाता है, नीचे गिरता है कहीं, तो भी ये जो है ये ब्रेक नहीं होगा या फिर कहीं अलग नहीं होगा। तो फ्रेंड्स अब हम इसका डेमो देखेंगे। सबसे पहले हम इसमें पानी डाल के देखेंगे कि ये सच में इस तरीके से बाहर आता है कि नहीं आता है। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। इसमें पानी डाला, इसे तो पहले अच्छे तरीके से आप बंद कर दीजिएगा, सारी तरफ से इसे बंद कर दीजिएगा। अब हम इसको चेक करेंगे कि ये, तो आप देख रहे हो फ्रेंड्स, जब मैंने दो बार इसे प्रेस किया तो पानी बाहर नहीं आया, बट जैसे मैंने तीन चार बार इसे प्रेस किया तो पानी बाहर आते रहा। अब बात करूँ जो मैं आपको मेन चीज़ बता रही थी कि इसके अंदर जो स्टील बॉल है वो अगर मैं निकाल दूँ तो ये वर्क करेगा कि नहीं करेगा। तो मैंने इसको फिर से इसमें डाला, तो फ्रेंड्स ये वर्क कर रहा है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। तो चलिए अब हम इसमें लिक्विड डाल देते हैं। अगर कोई आप अदर प्रोडक्ट लो तो आप चाहे आपको कम प्राइस में मिल रहा है और ये जो लीड है वो थोड़ा लूज़ है, उस केसेस में क्या होता है फ्रेंड्स, अगर उसके पंप में से अगर ये निकल गया तो फिर ये आपका जो है काम ही नहीं करेगा, ये जो प्रेसिंग वाली चीज़ है वो आपकी काम ही नहीं करेगी। सो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, आपको किस टाइप का लेना है। अब मैं ये इसमें डाल देती हूँ। तो फ्रेंड्स अब हम इसमें अपना लिक्विड डालेंगे। ये विम बार का dishwasher जो कि मैं इसमें इस तरीके से डाल रही हूँ। इसके साथ में पानी डालना पसंद करती हूँ। आप चाहे तो जो भी सोप मिलता है रिन का, अगर आप विम बार से अगर डिश वॉश करते हो तो कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड्स। इसमें dishwasher डाल दीजिए, उसको मेल्ट होने दीजिए, उसे अच्छी तरीके से इसका झाग बना लीजिए, फिर ये इसका लीड इसमें लगा लीजिए। तो इसे हमें प्रॉपर तरीके से बंद करना है। इस तरीके से मेरा ये जो लिक्विड है तरीके से आप देख रहे हो। तो मेरे ऐसे ही न्यू प्रोडक्ट्स की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।